नमस्कार, मेरा नाम कुसुम माहेश्वरी और आज की इस वीडियो में हम प्रोडक्शन थ्योरी को ही आगे बढ़ा रहे हैं। एक और कॉन्सेप्ट को समझते हैं और उसका नाम है RIDGE LINES. RIDGE LINES को समझने के लिए आइसोक्वेंट्स को समझना ज़रूरी है और होपफुली आपने पहली वाली वीडियो देखी होगी और उसमें आइसोक्वेंट आपको आता ही होगा। तो आइसोक्वेंट आपको बेसिकली क्या बताता है, वो सारे कॉम्बिनेशन बताता है। यहाँ पर हम लेबर और कैपिटल ले रहे हैं तो उन दोनों के वो सारे कॉम्बिनेशन जहाँ पे मान लीजिए कि 10 यूनिट का प्रोडक्शन हो रहा है, सब पे, सब पॉइंट्स पे 10 यूनिट का प्रोडक्शन हो रहा है, तो ये आपका वो कॉम्बिनेशन सारे के सारे हमने एक साथ उनकी लाइन बना दी। तो ये कॉन्वेक्स टू ओरिजिन है, ये भी हमने उसमें समझ लिया था। और इसका एक बार मीनिंग फिर से क्लियर कर देती हूँ। कॉन्वेक्स टू ओरिजिन का मतलब है कि आ, आपका जो सब्सटीट्यूशन है लेबर से, कैपिटल को आप लेबर से सब्सटीट्यूट जो कर रहे हैं, है ना, एक एडिशनल लेबर आपने और लिया, एक एडिशनल लेबर आपने और लिया, तो हर बार जो आप कैपिटल उसके लिए छोड़ रहे हो वो कम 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 और कम करते जाते हो। और उसका सिंपल कारण है कि एक फैक्टर दूसरे फैक्टर को कम्प्लीटली सब्सटीट्यूट नहीं कर सकता है, है ना। जैसे हमने चाय का एग्जाम्पल लिया था कि चाय में आप पानी ज़्यादा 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 डालते जाओगे, लेकिन कुछ हद तक थोड़ा दूध तो डालना ही पड़ेगा ना। तो वही पॉइंट्स जो हैं आपने यहाँ पर निकालने हैं कि मान लीजिए इस पॉइंट तक, ये इस पॉइंट तक यदि आप लेबर को बढ़ाते जाते हो तो कैपिटल थोड़ी थोड़ी कम करते जाओगे, है ना। लेकिन इस पॉइंट के बाद क्या है, इस पॉइंट के बाद यदि आप लेबर को बढ़ाते हो तो कैपिटल को कम करने की कोई गुंजाइश नहीं है। इतना कैपिटल तो वो है जो आपको हर हालत में प्रोडक्शन प्रोसेस को चालू रखने के लिए चाहिए ही चाहिए। तो इसका मतलब कि अगला जो आप ये लेबर बढ़ा रहे हो ये आपके प्रोडक्शन प्रोसेस में जो है जीरो कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहा है, इसलिए उसका marginal product ऑफ लेबर क्या होगा, अ बिग जीरो। क्यों? क्योंकि आपका ये लेबर जो है प्रोडक्शन को बढ़ा नहीं रहा है और ना ही कैप-, कैपिटल को सब्सटीट्यूट कर रहा है, तो ये इनवेन गया, बेकार गया, ठीक है। तो ये वो सारे पॉइंट्स हैं। तो यहाँ पर इस पॉइंट पे marginal rate of technicalsubstitution, जिसे हम MRTS कहते हैं, तो वो क्या निकलेगा, M P L by M P K, ये इसका फॉर्मूला होता है। तो marginal product आपका क्या है, जीरो है, ठीक है, और marginal product कैपिटल कुछ भी हो, ठीक। तो इसलिए इसका मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या होगा, जीरो, ठीक है। तो ये वो रेंज आ गई जहां पर marginal rate of technicalsubstitution zero है, ये फ्लैट है आइसोक्वेंट। इसी तरीके से सेम यहाँ पर वो पॉइंट है जहां पर कि अब कैपिटल को और बढ़ा दें तो लेबर का, लेबर को, लेबर को वो सब्सटीट्यूट नहीं कर पाएगा। इस पॉइंट के बाद जहां पर इसकी लाइन कैसी हो जाती है, वर्टिकल हो जाती है, इसकी शेप क्या, क्या हो जाती है, वर्टिकल हो जाती है, यानी इन्फिनिटी। यहाँ पर आके marginal product ऑफ कैपिटल जो है कैपिटल का marginal product, यानी कि कैपिटल को आप और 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 बढ़ाते जाओ, लेकिन प्रोडक्शन प्रोसेस में उसको, उसका कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं रहेगा। तो इसलिए यहाँ पर marginal product, product of capital zero है और इस वजह से ये, ये ज़ीरो हो गया और ये एमपीएल है जो भी है, ठीक। तो इसका मतलब MPL divide, anything divided by zero is infinity. तो यहाँ पर इसकी शेप इन्फिनिटी होगी। तो वो सारे पॉइंट्स, अब आप क्या करेंगे, आइसोक्वेंट्स हैं आपके पास बहुत सारे, ठीक है, ये सारे आइसोक्वेंट्स हैं। इन सब के वो पॉइंट्स जहाँ पर आपका इन्फिनिटी है, इसकी शेप और ज़ीरो है, बहुत सुंदर नहीं बनाया मैंने, सॉरी, फिर भी कोशिश करती हूँ कि इन सब पॉइंट्स को यदि आप मिला दो तो आपका क्या बन जाएगा, ये है आपकी अपर रिज लाइन और ये है आपकी lower ridge line. Lower ridge line पे ये वाले प्रोडक्ट का जो भी है, लेबर है, कैपिटल है, उसका marginal product जीरो है, ठीक है। और अपर वाले जो रिज लाइन है उस पर आपका ये वाला यहाँ पर marginal product ऑफ कैपिटल जो है वो ज़ीरो है। यानी कि सीधा सा मतलब है कि यदि एक प्रोड्यूसर ने काम करना है, प्रोडक्शन करना है, तो वो इस RIDGE LINES के अंदर अंदर करेगा तो एफिशिएंट प्रोडक्शन होगा, वो अपने प्रोडक्ट, अपने रिसोर्सेज को सही तरीके से इस्तेमाल करेगा। यदि इससे ज़्यादा लेबर बढ़ाता है तो बेकार, इससे ऊपर कैपिटल बढ़ाता है तो बेकार। तो होप आपको ये समझ में आया। यदि समझ में आया तो एक।